तो गाइज मैं आप सभी को पताना चाहते हूं कि एक कुवां को दे करके किसी को अंदाजा नहीं होगा और किसी को बिलीब विश्वास भी नहीं हो सकता है कि यहीं ओ नदी का उध्गम हुआ है जां ए मतलब कि यह जो नदी जो है ऑस़व 3474 340 कीलो मीटर दूर में जा जा सब्सक्राइब करें हैं उस जरू को आप सबहूंद ढलकुल जो इसे एक से था आप सब्ड़ समुई देख रहे हैं दे вет वर सब्सक्राइब कि स्वर्ण ने रेखा नदी का उद्गम कहां से हुआ है और कैसे हुआ यह सब का जानकारी आज आप सभी को देंगे और सामने आप सभी देख सकते हो कि यहां पे जो है सो गेट लगा हुआ है इधर दिखाए तो आप सभी देख सकते हो जो मेरे यहां पे पीछे जो है सो यह सामने घेट लगा हुआ है तो छलिए हाप सभी को लेके चलते हैं तो आप सभी देख सकते हो फीर से रचनीय चिलह आप एक और रांची से आना चाहते हो तो आप आसकते हो लगभग चुवा है तो आप सभी अगर यहां पर आना चाहते हो तो जरूर आओ और बेसक यहां पर जो है सो यहां पर नगडी का जो रानी चुवा है वो परिया तक अस्थल भी माना जाता है और बहुत सारे आप सभी एक्जाम दियो होंगे तो वहां भी प्रस्णेज पूछे जाते ह आप सभी को दिखाते हैं कि स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम कहां से हुआ है तो आप सभी को दिखाते हैं कि स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम कहां से हुआ है तो आप सभी देख सकते हो कि हम आगे हैं फाइनली जो है सो स्वर्ण रेखा नदी के पास हम आगे हैं और आप सबी देख सकते हो यहां पे लिखा हुआ है हटिया विधान सभा चेत्र के विधायक और अंतरगा पकांड नगडी पंचाथ नगडी में उद्गातन जो हुआ है रानी चुमा का उद्गातन मानेनीय सिरी नविन जैसुमाल द्वारा हुआ है और जो कि हटिया विधान को विधायक है और आप सभी देख सकते हो तो है सब अब है कर दो गर्मी का दिन है काफी घर्मी है और बता दू कि आज 1 महें और गर्मी कि इतना ज्यादा अलग रहा है यहा। आप सबी को पताँ睡 सोगा तो अच्छी बात है और नहीं को ब्लोग के द्वारा आप जानोंगे और मैं बता दू गाइज की यह जो एक्जाम देते होंगे प्राचिन मानेताओं के अनुसार महाभारत में जो अरजुन थे अरजुन के तीर के द्वारा ऐसा बोला जाता है कि अरजुन जो थे ओ यहाँ पे तीर चलाया थे और उन्हीं के तीर के द्वारा जो था नीचे चलाया गया था और वहीं से यहां पर पानी जो है सो अपने तीन धराये में पानी जो है सो उद्गम हो गए थी और तीनों जो है सो नदी के रूप में फिल बाद में बना दिया गया और आप सभी देख सकते हो ऐसे तो गर्मी का दिर में बहुत सारा जो है सो कुआ दी सुख जाता है पर आप आप सभी यहां पर एकदम देख सकते हो एकदम केमरा इदर लाइए आप सभी देख सकते हो यहां पर कि कुवा में अभी इतना गर्मी में इतना ज्यादा पानी है आप सभी देख सकते हो और यहां पर मैं अंदर की बात करूँ तो यहां पर काफी मचली आदी है और मैं यहां का जो पानी जो है सो काफी अच्छा लगता है और कहीं भी पूजा पाठ जो है सो यह सा मंदीर आदी का होता है तो यहीं से पानी ले जाया जाता है और इसे धार्मिक अस्थल भी कहा गया है और एक परियादक अस्थल भी कहा गया है तो आप सभी बताईगा कि एक कैसा लगा तो गाइच आभी हम लोग आगे हैं यहां पे तलाब के पास आफ सब देख सकते हो और यहां पे एकदम सुन्दर सा हैं और यहां सब्sy较 देख सकते हो औरिए आध्मी का झाने ध्याने का भी बना हुआ है आध्मी का दिन है तो कभी धुप लग रहा गयी, तो हमल realization, क्यों नогई नहीं ही यहां पे छाया में थोड़ा सा चला जाए वहाँ बैटके विराम किया जा आप सभी देख सकते हो कि यहां का नजारा तलाब बहुत अच्छा है और यहां पे चारों तरफ है वुदर पीछे बहुत लोग नहा भी रहे हैं आप सभी देख सकते हो और यहां पर पूजा पाठादी यहां तलाब में भी होता है और जो भी है आप सभी देख सकते हो बहुत अच्छा लगा यहां करना जा रहा और आप सभी कोमेंट करके बतलाना गाई कि कैसा है यहां पर आप सभी देख सकते हो पीपल का भी पेड़ है इधेर आई है तो आप सभी देख सकते हो कि यहां पे जो है सो पीपल का भी पेड़ है और यहां पे माता तोलसी का भी यहां पे बना हुआ है और उधर भगवान जी भी है, उधर मंदिर भी है चोटा सा, तो आप सभी को कैसा लगा, बहुत अच्छा न जा रहा है यहां का, तो ऐसे भी गर्मी के दिन के लिए बहुत अच्छा है, ऐसे कोई भी दिन के लिए बहुत ही अच्छा है, तो आप सभी देख सकते हो, और यहा यहां पे Ads 11 पूजापाट का कलस अधी यहां पे जो है और ऑड बिये और और मंदिर में ताला बन्द ब lending तो आप सब öl्टियक ऐस दिख अक्याature अंदर में भगवान जी को नहीं दिखा सकती हो क्योंकि ताला बंद है और मैं यह गाईज में बता दू कि यहां पर 14 जन्वरी के दिन बहुत ही खास मिला लगता है तो आप सभी अगर राची से हो या राची ग्यास पहचेगा से हो तो आप जरूर एक बार आओ या आप दू छन्वरी के दिल मेला लगता है पूजा पाठाधी मंदर में होता है नहीं हूँ यहां पे आप सभी देख सकते हो यहीं पर मेला लगता है और गर्मी जो है सो है और वटर में फुल़् पत्ति आप सभी देख सकते हैं और बचलंग बली का अधिया सब 엉 है अफ सभी सकते हुए और पेड्र है पढ़े नहीं मेरे पढ़े में तो नीमी निस सब्सक्राइए कि अब और पानी का भी विवस्ता है अगर आप सभी को पानी प्यास भी लगा है तो आप पानी भी सकते हो और और फिलाल क्या वोले लोग तो आप सभी ने देखा कि स्वर्ण ने रेखा नदी का उद्गम कहां से हुआ है और मंदीर आदी जो भी यहां पे था मैं आप सभी को दिखलाई अपने वीडियो के मादेम से और यहां पर मैं गर्मी का दिन है तो मैं ठक गई हो और गर्मी का दिन है तो लाजमी है ठकना और 11 बज़ भी गए है तो कापी ज़्यादा हम लोगों को घर से निकलने में लेट घर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और अगर आप फेस्बूक से ओ तो फेस्बूक से जरूरी मेरा फोलो करें रूपा पांडे के नाम से और रन रहते हैं ब्लोग को यहीप अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए और फिलाल बाइ